नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel KRISHIKA Online Classes में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित परीक्षा शीघ्र हमारे निकट आ रही है और हमारा बच्चों को बहुत प्रयास रहता है कि वे बच्चे कुछ ना कुछ सीखें। तो आज जो हम अपनी वीडियो लाए हैं वो सामाजिक विज्ञान, जी हाँ, 35 प्रश्न सामाजिक विज्ञान के आते हैं और उन 35 प्रश्न इतने महत्वपूर्ण हैं कि आप उनको तैयार करिए। और भी बहुत सारे हमारे वीडियो की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सामाजिक के प्रश्न आपको बहुत लाभदायक सिद्ध होंगे। साथ ही साथ हमारे जो वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जाइएगा, उसमें एक क्विज़ भी है, यानी जो आप वीडियो देखते हैं उसके संबंध में आप क्या सीखे उसके लिए हम एक क्विज़ भी उसमें इंक्लूड कर देते हैं। लेकिन बहुत से हमारे बच्चे शायद देख नहीं पाते या जो भी बड़े देख रहे हैं उसको देख नहीं पाते हैं, तो आप उसको प्लीज़ देखिएगा डिस्क्रिप्शन में और जो लिंक है दे रखा है उसकी क्विज़ करें, उससे ये पता चल जाएगा जो हमने वीडियो देखी, जो हमने समझा, वो हम उसको कितना समझ पाए। तो आइए देखते हैं सामाजिक विज्ञान के 35 ये महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध हो जाएं। और यदि आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ अपने और साथियों में शेयर कीजिए और जो हमारे शिक्षक भाई देख रहे हैं, बहन देख रही हैं, वो अपने बच्चों को ये क्विज़ और ये वीडियो अवश्य दिखाएं। हमारा पहला प्रश्न है, ब्रिटिश संसद ने पिट्स इंडिया एक्ट कब बनाया? जी हाँ, इसका सही उत्तर है सत्रह सौ चौरासी। अगला प्रश्न है, दो सौ इकतीस बटे दोवीं दक्षिणी अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? जी हाँ, इसको हम जानते हैं मकर रेखा से। अगला प्रश्न है, कौन सा सार्क का सदस्य नहीं? जी हाँ, कौन सा जो देश है वो सार्क का सदस्य नहीं है? तो इसमें सार्क का जो सदस्य नहीं है वो सही जवाब है जापान। पाकिस्तान, नेपाल, चीन ये हमारे पड़ोसी देश हैं और ये हमारे सार्क के सदस्य भी हैं। अगला प्रश्न, भारत के पश्चिम में कौन सा पड़ोसी देश है? जी हाँ, अगर हम भारत के नक्शे में देखेंगे तो पश्चिमी तरफ हमें दिखाई देगा पाकिस्तान। अगला प्रश्न, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ के स्तंभ शीर्ष से लिया गया है? जी हाँ, तो ये लिया गया है सारनाथ से। अगला प्रश्न, <clears throat> भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार की अवधारणा किस देश से ली गई है? जी हाँ, ये ली गई है संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला प्रश्न, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? जी हाँ, इनका होता है छह वर्ष। जी हाँ, बाकी जितने भी आपने चाहे लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो सब में पाँच साल है, लेकिन राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनका कार्यकाल छह वर्षों का होता है। अगला प्रश्न है, भारत में पंचायती राज अधिनियम किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है? जी हाँ, तो इसका सही उत्तर है हमारा तिहत्तरवां संशोधन। अगला प्रश्न, हमारे राष्ट्रीय चिन्ह में देवनागरी लिपि में क्या लिखा हुआ है? जी हाँ, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि उसमें लिखा होता है सत्यमेव जयते। अगला प्रश्न, शिक्षा, विज्ञान तथा सांस्कृतिक विकास के लिए कार्य करने वाली संस्था कौन सी है? जी हाँ, तो इसका सही उत्तर है यूनेस्को। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में कितने सदस्य हैं? जी हाँ, इसमें सदस्य हैं सौ। अगला प्रश्न, भारत सरकार ने सूचना का अधिकार कानून लागू किया। जी हाँ, ये लागू किया था 2005 में। अगला प्रश्न, मानव अधिकार दिवस कब मनाते हैं? जी हाँ, ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा के लिए कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? जी हाँ, राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा के सदस्य जो चुने जाते हैं वो चुने जाते हैं दो। अगला प्रश्न, स्थायी बंदोबस्त या जमींदारी प्रथा किसने शुरू की थी? जी हाँ, इसका सही जवाब है लॉर्ड कॉर्नवालिस। अगला प्रश्न, बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों ने किसे बंगाल का नवाब बनाया? जी हाँ, उस बनाया था मीर जाफर को। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत कौन सा इनमें से प्रमुख नगर है? जी हाँ, वो नगर है मोहनजोदड़ो। अगला प्रश्न, दीन ए इलाही ये क्या था? तो ये एक धर्म था जो अकबर ने बनाया था। अगला प्रश्न है, गुप्त काल के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? इसका सही उत्तर है समुद्रगुप्त। अगला प्रश्न है, पारादीप बंदरगाह कहाँ स्थित है? जी हाँ, पारादीप बंदरगाह यह है उड़ीसा में। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की सबसे निचली परत को कहते हैं। जी हाँ, सबसे निचली परत जो है वो है क्षोभ मंडल। अगला प्रश्न, ओजोन परत मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? जी हाँ, ये पाई जाती है समताप मंडल में।
अगला प्रश्न है, ग्रीनविच रेखा किस देश के रॉयल अनुसंधान केंद्र से होकर गुजरती है? तो इसका सही उत्तर है ब्रिटेन। राजा राम मोहन राय ने किस संस्था की स्थापना की थी? इसका सही उत्तर है ब्रह्म समाज। अगला प्रश्न है, भारत में शिक्षा के, भारत में शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी भाषा का समर्थन किसने किया था? जी हाँ, ये किया था राजा राम मोहन राय जी ने। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में लोग नारी रूप में किसकी पूजा करते थे? तो इसका सही उत्तर है मातृदेवी। अगला प्रश्न है, होम रूल आंदोलन किसने आरंभ किया था? जी हाँ, इसका सही उत्तर है एनी बेसेंट। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन किस वर्ष हुआ था? जी हाँ, इसका सही उत्तर है अठारह सन 1905 में बंगाल के विभाजन के लिए निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी था? उसका सही जवाब है लॉर्ड कर्जन। अगला प्रश्न है, भगवान बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? जी हाँ, इसका सही उत्तर है सारनाथ। अगला प्रश्न, पृथ्वी पर महाद्वीपों की संख्या कितनी है? ये सभी बच्चे जानते होंगे, सात। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? इसका सही उत्तर है बृहस्पति। निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जानते हैं? इसका सही उत्तर है यमुना। अगला प्रश्न है, भारत एवं चीन के मध्य की सीमा रेखा को क्या कहते हैं? जी हाँ, इसको कहा जाता है मैकमोहन रेखा। और अंतिम प्रश्न है, पंचतंत्र के लेखक कौन है? जी हाँ, इसका सही जवाब है विष्णु शर्मा।